हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका educator Kamlaksh Jha. Sixteen of January 2021 का Current Affairs का ये lecture आप लोग देख रहे हैं। ये lecture जो है गाइस ये पार्ट टू है। पार्ट वन मैंने आपको अभी कुछ घंटे पहले अभी प्रोवाइड करा दिया, आप उसको पहले देखिएगा फिर इस टॉप lecture पे आइएगा। पेपर वन और पेपर टू आपका पार्ट वन में कवर हो चुका है। अभी अपन पेपर थ्री से रिलेटेड टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। गाइस देखो क्या शानदार मशीन पिस्टल हमें देखने को मिल रही है। नाइन एम एम की मशीन पिस्टल है ये। इंडिया के अंदर ही पूरी तरह से ये बनाई गई पहली नाइन एम एम की मशीन पिस्टल हमें नजर आ रही है। क्या शानदार दिख रही है। इसको डीआरडीओ और इंडियन आर्मी के द्वारा बनाया गया है। इसको एयरक्राफ्ट ग्रेड एल्यूमिनियम के द्वारा इसके अपर रिसीवर को बनाया गया है और इसका जो लोअर रिसीवर है वो कार्बन फाइबर का बताया जा रहा है। थ्री डी प्रिंटिंग प्रोसेस की मदद से इसको डिजाइन किया गया है, इसको बनाया गया है। इसके काफी सारे जो पार्ट्स हैं उसमें थ्री डी प्रिंटिंग का उपयोग किया गया है। तो देखो थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी जो है वो साइंस एंड टेक पर्सपेक्टिव से आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इससे रिलेटेड मेंस में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी के बारे में प्रिपेयर रहो और इससे रिलेटेड जो है वो एक आंसर तैयार करो आप, ठीक है, क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट है जनरल स्टडीज पर्सपेक्टिव से। तो कहीं पर लिख लो आप कि आपको थ्री डी प्रिंटिंग पर एक एटलीस्ट वन फिफ्टी वर्ड्स का एक आंसर तैयार करके रखना है, राइट। तो ये आपका अभी का टास्क है। इसके अलावा ये वेपन का नाम जो रखा गया है आसमी नाम इसका रखा गया है। इसका मतलब है pride, self respect, hard work, गर्व, आत्मसम्मान तथा कठिन परिश्रम इसका अर्थ है असमी का, राइट। तो ये चीज आप ध्यान में रखना। और हमारे इंडियन आर्मी के वेरियस ऑपरेशन में ये नाइन एम एम की मशीन पिस्टल जो है वो काफी ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है। गाइस अभी रिसेंटली हिमाचल प्रदेश के जंगलों से आग लगने के केसेस सामने नजर आए हैं। हिमाचल प्रदेश में कुल्लू हो गया, शिमला हो गई और भी काफी सारे एरियाज हिमाचल प्रदेश में, तो वहां पर मौजूद जो जंगल है वहां पर आग लगी है। और ये गाइस कोई नई बात नहीं है, फ्रीक्वेंटली हमें देखने को मिलता है, लगातार हमें देखने को मिलता है, काफी कॉमन है ये कि हिमाचल प्रदेश के जंगलों में आग लगती है। तो इस आर्टिकल में यही समझेंगे कि हिमाचल प्रदेश के जंगलों में आग लगने के क्या कारण है, तो इसको अपन डिस्कस करते हैं। बट इसको डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा आइडिया लेते हैं हिमाचल प्रदेश के फॉरेस्ट कवर का कि कि, किस प्रकार से जंगल हम लोग को हिमाचल प्रदेश में देखने को मिलता है। तो हिमाचल प्रदेश का जो टोटल एरिया है, टोटल ज्योग्राफिकल एरिया, उसका दो तिहाई, उसका टू थर्ड जो है वो लीगली क्लासिफाइड फॉरेस्ट एरिया के तौर पर हमें नजर आता है। उसमें से भी ज्यादातर जो एरिया है वो बर्फ से ढका हुआ है, स्नो से ढका हुआ है, ग्लेशियर वहां पर नजर आता है, कोल्ड डेजर्ट, अल्पाइन मीडोज हम लोग को वहां पर नजर आते हैं, राइट, परमानेंटली। और उसकी वजह यह भी आप जानते ही हैं, नॉर्मली आपने ज्योग्राफी पढ़ी हुई है, आपको पता है कि जैसे जैसे हम लोग हायर एल्टीट्यूड में जाते हैं वैसे वैसे ठंड जो है वो शुरू हो जाती है। जैसे कि हम लोग ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से जैसे जैसे ऊपर जाने लगते हैं वैसे वैसे तापमान जो है वो गिरने लगता है, हायर लेटीट्यूड की तरफ, नॉर्थ की तरफ या नॉर्थ पोल की तरफ आप जा सकते हो, राइट। जैसे जैसे ऊपर जाओगे वैसे वैसे तापमान जो है वो गिरता जाएगा, ठंड जो है वो बढ़ती जाएगी, राइट। और इसके अलावा हिमाचल प्रदेश एक तो हायर एल्टीट्यूड में भी है, एल्टीट्यूड का मतलब ज्यादा हाइट पर है, ऊंचाई पे, और वैसे भी आप जब ज्यादा ऊंचाई पे जाते हो, हाइट पे जाते हो, तो भी ठंड जो है वो बढ़ती है, राइट। तापमान जो है वो गिरता है, टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज होता है। तो ये दोनों ही वजह है, इसलिए हिमाचल प्रदेश का ज्यादातर जो फॉरेस्ट एरिया है वो बर्फ से ढका हुआ है, राइट। तो ये चीज हम लोग को नजर आती है। इसके अलावा फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग हिमाचल प्रदेश का टोटल एरिया का, टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का लगभग 28% के आसपास का जो एरिया है वो फॉरेस्ट एरिया के तौर पर हमें नजर आता है। इसका मतलब 15,434 किलोमीटर स्क्वायर का जो एरिया है वो फॉरेस्ट कवर में हम लोग को नजर आता है। यहां पर हम लोग को कॉमनली चीर पाइन, देवदार, ओक, कैल, फीर, स्प्रूस जैसे पेड़ हम लोग को यहां पर कॉमन तौर पर नजर आते हैं, देखने को मिलते हैं। और किन किन समय पर हिमाचल प्रदेश में आग लगने के केसेस नजर आते हैं तो इसको अपन देखते हैं। तो देखो यहां पर बताया गया कि बारिश के मौसम को छोड़कर और जब हवा में जब नमी होती है, मॉइस्चर जब हमें देखने को मिलता है, ऐसे वेदर को छोड़कर जितनी भी ड्राई वेदर कंडीशन हम लोग को नजर आती है वहां पर आग लगने के केसेस जंगलों में बहुत ज्यादा रिपोर्ट किए जाते हैं, रिकॉर्ड किए जाते हैं। तो ये चीज बताई जा रही है। समर सीजन की बात करें, गर्मियों की बात करें, तो गर्मियों में ज्यादातर आग लगने के केसेस हम लोग को लो और मिडिल हिल्स जो हम लोग को देखने को मिलती है हिमाचल प्रदेश की, तो वहां से रिकॉर्ड किए जाते हैं, क्योंकि वहां पर चीर पाइन के पेड़ हम लोग को ज्यादा नजर आते हैं। इसके अलावा मानसून के बाद सर्दियों में अक्सर आग लगने के केसेस जो नजर आते हैं वो शिमला, कुल्लू, चंबा, कंगरा, मंडी डिस्ट्रिक्ट से नजर आते हैं, क्योंकि वहां पर ग्रासलैंड्स जो है वो देखने को मिलते हैं। अब आ, आग लगने के पीछे का क्या कारण है? तो पहली बात तो नेचुरल कॉज बताया गया है कि बिजली चमकती है तो उसके कारण आग लग जाती है, या फिर जो बैम्बूज के जो पेड़ हैं वो आपस में जब रब करते हैं, स्ट्राइक करते हैं आपस में, आपने देखा होगा, पहले पढ़ा भी आपने कि जो अर्ली मैन्स हुआ करते थे वो क्या करते थे, लकड़ियों को आपस में स्ट्राइक करके एक दूसरे के साथ रब करके स्पार्क जो है वो क्रिएट करते थे और उससे फिर आग लगाते थे, वो खाना पकाते थे, राइट, या फिर पत्थरों को आपस में रब करके खाना पकाते थे। तो यहाँ पर जंगल है, अब जंगल में जैसे हवा चल रही है, हवा चल रही है तो आपस में पेड़ की पत्तियां वगैरह टकराती हैं या रब करती हैं, तो उसी बीच स्पार्क जो है वो हो जाता है, ड्राई लीव्स के रब करने के कारण या फिर बैम्बू के रब करने के कारण, राइट, ये मतलब फायर जो है वो स्ट्राइक हो जाती है, तो उसी के कारण से पूरे जंगल में आग लग जाती है। बट जब फॉरेस्ट ऑफिशियल से पूछा गया कि फॉरेस्ट ऑफिशियल्स का क्या मानना है यहाँ पर कि जंगल में आग लगने की क्या कारण है, तो उन्होंने ह्यूमन फैक्टर बताया, बोला कि ह्यूमंस के कारण आग लगी है। कैसे आग लगी है ह्यूमंस के कारण? तो इन्होंने बताया कि जो हर्ड्समैन होते हैं, जो चरवाहा वगैरह जो होते हैं, और जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस गैदरर्स होते हैं, जो ट्राइबल पीपल होते हैं ना, जो फॉरेस्ट एरियाज में माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस को गैदर करने के लिए आते हैं। तो फिर वो उस समय फॉरेस्ट के अंदर रहते हैं। फॉरेस्ट के अंदर, जंगल के अंदर खाने पीने की व्यवस्था करने के लिए वो अपने साथ जो है वो पूरी व्यवस्था लेकर आते हैं, वो पकाते हैं वहां पर खाना, राइट। अब जब वो खाना पकाते हैं तो वो स्मोल्डरिंग फायर को छोड़ के चले जाते हैं। स्मोल्डरिंग फायर कैसी होती है? इस प्रकार की, राइट, जो आखिरी में राख बच जाती है, उसके नीचे जो हल्की हल्की सी आग सुलगती रहती है ना, हल्की हल्की सी, तो उसको वो छोड़कर चले जाते हैं और यही एक वजह है, ये फैल जाती है और इसके कारण से जंगल में आग लग जाती है, राइट। तो ये चीज यहाँ पर बताई गई। इसके अलावा जैसे कि काफी सारे लोग जो होते हैं वो स्टबल बर्निंग करते हैं, जैसे कि जंगल के पास मौजूद कुछ लोग हैं, फार्मर्स वगैरह हैं जिनका एग्रीकल्चरल लैंड वहां पर मौजूद है, राइट, तो उस पर वो स्टबल बर्निंग कर देते हैं, जिसके चलते उनकी उनके खेत से जब वो स्टबल बर्निंग कर रहे हैं तो उनके खेत से पास में मौजूद जो जंगल है उसमें आग जो है वो चली जाती है, राइट, आग पकड़ लेता है जंगल। तो ये चीज यहाँ पर बताई जा रही है। इसके अलावा ड्राई पाइन नीडल्स वगैरह जो होता है और या फिर लीव्स वगैरह जो हम लोग को देखने को मिलती हैं, वो फिर इलेक्ट्रिक पोल के साथ जो है वो इलेक्ट्रिक पोल के पास गिरती हैं और इलेक्ट्रिक पोल से बिजली के खंभे से टकरा कर स्पार्क क्रिएट कर देती हैं। जैसे कि मतलब कोई भी आप जैसे पॉइंटेड वाली जो लकड़ियां होती है ना, बिल्कुल शार्प लकड़ियां वगैरह जो होती हैं, तो उसको कभी आप लोहे पे एकदम उसको स्ट्राइक करके देखना, बिल्कुल उसके पॉइंटेड फिगर को, उसके जो पॉइंट होता है, या फिर एक मतलब ड्राई लीफ होती है ना, उसको भी आप अगर लोहे पे अगर इस प्रकार से आप स्ट्राइक करोगे तो एकदम अजीब सी आवाज नहीं आती जिसमें एकदम रोंगटे वोंगटे खड़े हो जाते हैं, इस टाइप की आवाज कई बार वो बहुत इरिटेटिंग होती है बिल्कुल। तो उसके कारण भी जो है वो आग लग जाती है। जैसे कि वो एकदम स्ट्राइक करता है ना पोल से, इलेक्ट्रिक पोल से, जैसे इलेक्ट्रिक पोल के पास में ही कोई पेड़ वगैरह होगा, उसकी सूखी पत्ती वगैरह जो है वो उससे टकरा कर नीचे गिरेगी, उससे रब करेगी, तो भी स्पार्क जो है वो जनरेट हो जाता है। तो इसके कारण भी यहाँ पर आग लगती है। अब फॉरेस्ट फायर को कैसे कंट्रोल किया जाए, क्योंकि फॉरेस्ट फायर एक ऐसा टॉपिक है, ये तो आपके मेंस के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि all over the world forest fire के केसेस बहुत ज्यादा रिकॉर्ड किए गए थे, नजर आए थे, याद आ रहा है ना। तो इसमें भी आप ये सब पॉइंट्स मेंशन कर सकते हैं कि फॉरेस्ट फायर को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। तो ये पता लगाया जाए कि कब कब कौन से कौन सा ऐसा समय, किस प्रकार का वेदर होता है जिस समय आग लगने के केसेस ज्यादा नजर आते हैं, रिकॉर्ड किए जाते हैं, तो उस समय अलर्ट हो जाए बिल्कुल पूरी तरह से कि कब कब जो है वो फॉरेस्ट फायर होने की संभावना होती है, जिससे कि अथॉरिटीज फॉरेस्ट एरियाज के आसपास अलर्ट रहेंगी कि कहीं पर भी फॉरेस्ट में एकदम से हल्की भी आग जो है वो दिखाई दे तो तुरंत जो है वो उसको जाकर बुझा दो, क्योंकि अलर्ट रहेंगे सबके सब। इसके अलावा जैसे कि ड्राइड बायोमास वगैरह जो हम लोग को देखने को मिलता है, जैसे कुछ कुछ ऐसे एरियाज वगैरह होते हैं जहां पर जैसे होता है ना कि जंगल के अंदर अब पेड़ है, पेड़ से जो पत्ती जो है वो नीचे गिर गई, वो सूख गई, और ऐसी बहुत सारी पत्तियां पड़ी रहती हैं, सूख जाती हैं, तो उसको समय समय पर क्लियर करते रहो कंटिन्यूअसली, जिससे कि सूखे पत्तों के कारण आग ना लगे। और दूसरी बात, अगर बाई चांस आग लग जाती है तो सूखे पत्ते के कारण वो आग बढ़े ना, क्योंकि सूखा पत्ता आसानी से जल जाता है, तो इसलिए उसको तुरंत क्लियर करते चलो। इसके अलावा यहाँ पर बताया जा रहा है कि आ, कोई भी इंडिविजुअल जो है वो, जैसे कि होता है ना कि लोग बाग जो है वो एक जगह पर इकट्ठा करके रख देते हैं भूसा वगैरह टाइप का, राइट, तो वो, वो इकट्ठा करके नहीं रखना है भूसा वगैरह को, या फिर जो ड्राई लीव्स वगैरह, जैसे साफ सफाई करी फॉरेस्ट की और एक तरफ पाइल अप करके रख दिया बहुत बड़ा सा, राइट, जैसे होता है ना कचरा वगैरह पाइल अप करके जैसे अपन रख देते हैं और फिर उसमें आग लगा दी जाती है, बट यहाँ पर फॉरेस्ट एरिया में तो आग लगाया नहीं जाता, बट एक तरफ इकट्ठा करके रख दिया जाता है। अब जब एक साथ बहुत सारा कचरा जो है वो, या फिर पत्तियों का कचरा आप कह सकते हो, एक साथ अगर वो इकट्ठा है और एकदम से आग लग जाए कहीं पे, तो फिर उस उस पर तुरंत आग लगेगी और फिर वो उसके कारण से बहुत पूरे जंगल में आग फैल जाएगी। तो ये सब चीजें यहाँ पर बताई गई है। ऐसे प्लांट्स वगैरह को लगाया जाए जो प्लांट्स फायर रेजिस्टेंट होते हैं, राइट। कुछ कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके कारण से आग नहीं लगती है, राइट, वो आग मतलब पकड़ नहीं पा, वो आग नहीं पकड़ते हैं। तो ऐसे प्लांट्स को बिछा दिया जाए, एक बैरियर के तौर पर ऐसे प्लांट्स को लगा दिया जाए, मतलब कि एक फॉरेस्ट एरिया उसके पूरे आजू बाजू या कुछ कुछ एरियाज पर जो है ऐसे प्लांट्स लगा दिए जाए, जिससे कि इन प्लांट्स के चलते जो फायर रेजिस्टेंट होते हैं, जिनमें आग लगती नहीं है, तो इन प्लांट्स के चलते आग आगे ना फैले, ठीक है। आग जहां पर लग गई है लग गई है, बट इन प्लांट्स के आगे ना आग फैले, तो इस प्रकार की व्यवस्था की जाए। फायर लाइंस क्रिएट की जाए। फायर लाइंस कैसी होती है, जैसे इस प्रकार की, ठीक है। अब देखो इस तरफ तक आग लगती रहेगी, अब ये इस तरफ जो है वो आग पहुंच नहीं पाएगी क्योंकि फायर लाइन नहीं है, राइट, क्योंकि आग को आग को फैलने के लिए कनेक्टिविटी चाहिए, बट अगर उसकी कनेक्टिविटी ब्रेक कर दी तो फिर वो फैलेगी नहीं, आगे आगे बढ़ेगी नहीं, है ना। तो इस प्रकार की व्यवस्था जो है वो फॉरेस्ट में की जाए। और 1911 में हिमाचल प्रदेश स्टेट गवर्नमेंट ने फॉरेस्ट फायर रूल्स को भी सामने लेकर आई थी, फॉरेस्ट फायर रूल्स, जिसके चलते उन्होंने रेस्ट्रिक्ट किया था, रेगुलेट किया था कुछ एक्टिविटीज जो कि फॉरेस्ट में नहीं होनी है, जैसे कि फॉरेस्ट में आग वगैरह नहीं लगानी है, जैसे कि स्टबल बर्निंग फॉरेस्ट के फॉरेस्ट एरिया के पास नहीं करनी है, एग्रीकल्चर स्टबल बर्निंग, राइट। जो एग्रीकल्चर में मैंने भी आपको बताया था ना कि जो फार्मर्स वगैरह जो होते हैं अपनी खेती करने के बाद, मतलब क्रॉप कल्टीवेशन करने के बाद, हार्वेस्टिंग करने के बाद, वो बाद में जो भूसा बच जाता है उसको वो जला देते हैं। तो ऐसी स्टबल बर्निंग की प्रैक्टिस फॉरेस्ट एरियाज के आसपास नहीं की जाए, उस पर बैन लगाया था। इसके अलावा यहां पर कहा कि स्टैकिंग नहीं करनी है, वो पाइल अप नहीं करना, जो मैं अभी आपको समझा रहा था कि एकदम से पाइल अप करके रख दिया जाता ना एक जगह पर कचरा वगैरह या, या मतलब ये पत्ती वगैरह एक जगह पे पाइल अप करके रखी जाती है, तो ऐसा नहीं करना है। तो ये सब चीजें यहाँ पर बताई गई हैं, ठीक है। तो ये सब चीजें को रोकने के लिए फायर प्रोटेक्शन और फायर कंट्रोल यूनिट भी जो है वो सेटअप किया गया था 1999 में रूल्स वगैरह के तहत, जो हमें देखने को मिलता है फॉरेस्ट एरिया में आग को कंट्रोल करने के लिए हिमाचल प्रदेश के अंदर, ठीक है। तो ये था गाइस पूरा ओवरऑल टॉपिक जिसकी आपको एक बेसिक जानकारी होनी चाहिए, और फॉरेस्ट फायर का टॉपिक मेंस पर्सपेक्टिव से भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन की बात करें गाइस तो देखो ये एक ऐसी बॉडी है जो कि हमारी कंट्री में इनोवेशन को प्रमोट करने के लिए देखने को मिलती है, राइट, कि हमारी कंट्री में ज्यादा से ज्यादा इनोवेशन हो, नए नए इनोवेटिव प्रोडक्ट्स हमारी कंट्री में डेवलप हो, राइट। तो इस पर ये बेसिकली एनआईएफ फोकस करती है। अभी एक पोर्टल जो है वो जारी किया है, पोर्टल यानी कि वेबसाइट हमें देखने को मिलती है, website, right, innovation portal, innovation website, इस ये डेवलप किया है एनआईएफ के द्वारा, इसलिए ये टॉपिक news में है।
तो एनआईएफ ने ये इनोवेशन पोर्टल जो है वो डेवलप किया है। एनआईएफ एक ऑटोनॉमस बॉडी है जो कि department of science and technology के अंडर आती है। और ये जो पोर्टल है, ये जो वेबसाइट है इनोवेशन पोर्टल, इसके नाम से ही समझ में आ रहा है, इस वेबसाइट में आपको इनोवेटिव प्रोडक्ट जो है वो नजर आएंगे। तो लगभग सवा लाख हमारी कंट्री के अंदर बनाए गए जो इनोवेटिव प्रोडक्ट्स हैं, और ये किसके द्वारा बनाए गए हैं? कॉमन पीपल के द्वारा, जो इंजीनियर्स हैं, एग्रीकल्चर फील्ड से जो लोग बिलोंग करते हैं, वेटनरी या ह्यूमन हेल्थ फील्ड से जो लोग बिलोंग करते हैं, तो उनके द्वारा ये इनोवेटिव प्रोडक्ट्स जो है वो बनाए गए। तो उसको यहाँ पर इस वेबसाइट पे प्लेस किया गया है, राइट, रखा गया है। तो इसलिए ये टॉपिक news में था। और किस प्रकार की के एरियाज में इनोवेशन किए गए हैं? Energy, mechanical, automobile, electrical, electronics, household, nutraceuticals, तो इन सब पर्टिकुलर फील्ड में जो है वो इनोवेटिव नई नई चीजें जो है वो लाई गई है कॉमन मैन के द्वारा, और इस वेबसाइट पे रखी गई है, पोर्टल पे रखी गई है। दैट्स वाई ये टॉपिक news में है और ये वेबसाइट सामने आई है, तो, तो ये चीज हमें देखने को मिली। बट आपको एनआईएफ के बारे में एक जनरल जानकारी होनी चाहिए कि एक ऑटोनॉमस बॉडी है, जैसे मैंने आपको बताया डीएसटी के अंडर आती है ये, department of science and technology के अंडर, और इसको सेटअप किया गया था अहमदाबाद में फरवरी 2000 में, सन 2000 में ये सेटअप हुई थी। और ये बेसिकली इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट प्रोवाइड कराती है कि हमारी कंट्री में ज्यादा से ज्यादा इनोवेटिव चीजें जो है वो सामने आए, इनोवेशन ज्यादा से ज्यादा हमारी कंट्री में सामने आए, नए नए इनोवेटिव प्रोडक्ट्स वगैरह मैन्युफैक्चर हो, डेवलप हो, तो इस पर ये कंप्लीटली सपोर्ट प्रोवाइड कराती है इनोवेटर्स को, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिलती है एनआईएफ के ये कार्य होते हैं कुछ। और इंडिया की नेशनल इनिशिएटिव है कि टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन को एडवांस करने की, स्ट्रेंथन करने की है एनआईएफ। और ये एनआईएफ का जो मिशन है ये इंडिया को हेल्प करता है कि इंडिया एक क्रिएटिव और नॉलेज बेस्ड सोसाइटी के तौर पर सामने आए, राइट। तो ये चीज है जिसके बारे में आप लोग को एक जनरल जानकारी होनी चाहिए। और इवन एनआईएफ जो हमारे जो पॉलिसी मेकर्स होते हैं ना, जो जैसे कि जो हमारी startup India, stand up India वाली जो पॉलिसी हम लोग को देखने को मिलती है, इनिशिएटिव जो हम लोग को देखने को मिलता है, तो इसमें हम लोग नए नए स्टार्टअप्स को इन्वाइट करते हैं, राइट, कि लोग नई नई अप्रोचेस वगैरह लेकर आए, राइट, नया नया अपना स्टार्टअप वगैरह शुरू करें। तो उसमें भी एनआईएफ जो होती है वो रिकमेंड करती है पॉलिसी मेकर्स को, हमारे सरकार को रिकमेंड करती है कि किस प्रकार से इनोवेटर्स की मदद की जाए, किस प्रकार की पॉलिसीज लाई जाए जिससे कि इनोवेटर जो है वो मोटिवेट हो और उनका उनको फायदा मिले, राइट, ज्यादा से ज्यादा, कि जिससे कि वो नई नई इनोवेटिव अप्रोचेस जो है उस पर काम करें। क्योंकि देखो अल्टीमेटली क्या होता है कि एक इंसान ने इनोवेशन तो एक अच्छा कर लिया, नई नई टेक्नोलॉजी को तो बना ली, बट क्या होता है कि उस टेक्नोलॉजी को बनाने के बाद उसको मतलब पहुंचाने के लिए लोगों तक बहुत फंडिंग की आवश्यकता होती है। तो हमारा जो startup India, stand up India जो इनिशिएटिव है ना, उसका एक काम यह भी है कि जितने भी नए स्टार्टअप्स हैं, नए नए इनोवेटर्स वगैरह जो हैं, जो अपनी कोई भी टेक्नोलॉजी वगैरह को लॉन्च करना चाहते हैं, तो उनको वो जो इन्वेस्टर्स होते हैं उनके साथ मिलवाती है कि इन्वेस्टर जो है वो उनके पर्टिकुलर इनोवेशन है या स्टार्टअप है उसमें इन्वेस्ट कर सकें। तो इस पर बेसिकली फोकस किया जाता है। तो एनआईएफ का काम यह भी है कि ये सरकार को एडवाइस देती है कि इनोवेटर्स को कैसे प्रमोट किया जाए, राइट, कि जिसके चलते ज्यादा से ज्यादा इनोवेटर्स जो है वो हमारी कंट्री में सामने आए। तो ये है गाइस जिसके बारे में आपको एक जानकारी होनी चाहिए।
अब मेरे काफी सारे स्टूडेंट्स मुंह बनाने वाले हैं, बहुत गंदा वाला। तो आपको ये क्या दिखाई दे रहा है गाइस? आप में से शायद कुछ लोग डब्ल्यू डब्ल्यू ई देखते होंगे, मैं बचपन में देखता था। ये क्या कर रहा है ये आदमी? ठीक है, चलो ये अभी भी समझ में नहीं आया, ये देख लो एक बार, कुछ समझ में आ रहा है? ये क्या है? तवा है ये, इस पर क्या पक रहे हैं? कीड़े पक रहे हैं। तो यूरोप ने ह्यूमन फूड, मील वॉर्म को ह्यूमन फूड का अप्रूवल दे दिया है। यूरोप में आने वाले समय में इस प्रकार के मील वॉर्म जो है वो प्लेट्स में देखने को मिलेंगे। कहा जा रहा है कि इसको कच्चा भी या फिर पका के भी खाया जा सकता है इन कीड़ों को। तो ये चीज यहाँ पर news में हम लोग को देखने को मिल रही है। और पहला इंसेक्ट है जिसको यूरोप ने अप्रूवल दे दिया है ह्यूमन फूड का, कि इसको खाया जा सकता है, कच्चा भी खाया जा सकता है या पका के भी। और ये डिसीजन लिया गया है यूरोपियन फूड सेफ्टी एजेंसी के द्वारा, राइट। और ये चीज बताई जा रही है, इसको बताया जा रहा है कि आप करी वगैरह में मिलाकर खा सकते हो, और जैसे कि आटा वगैरह जो होता है बिस्किट बनाने का, पास्ता का या ब्रेड का, तो उसमें भी उपयोग किया जा सकता है। कहा जाता है कि ये काफ़ी मतलब प्रोटीन, फैट और फाइबर में काफ़ी रिच होता है ये कीड़ा, राइट। और इस प्रकार का काफ़ी सारे ऐसे इंसेक्ट्स हैं जिनको खाया जा सकता है, उन, उनमें से ये पहला हम लोग को देख ले, देखने को मिल रहा है जो कि यूरोपियन प्लेट में आने वाले समय में नजर आएगा, यानी कि यूरोप के अंदर प्लेट्स में ये बिकेगा या नजर आएगा, लोग खाएंगे इसको। और मील वॉर्म जो है गाइज, ये लार्वल फॉर्म हम लोग को देखने को मिलता है मील वॉर्म बीटल का, टीनीब्रियो मॉलिटोर का, और स्पीसीज जो डार्कलिंग बीटल की हम लोग को नजर आती है उनका हम लोग को नजर आता है। तो ये मील वॉर्म जो है गाइज, ये लार्वल फॉर्म है। एक्चुअली क्या होता है कि ये जो कीड़े होते हैं, इनकी जो स्टेज जो होती है वो एग की होती है। जैसे अंडा है, अंडा से निकलता है लार्वा, तो ये लार्वल फॉर्म है, राइट। अभी तक ये बड़ा नहीं हुआ है, यानी कि छोटी, मतलब उस पूरी तरह से एडल्ट नहीं हुआ ये कीड़ा, तो उससे पहले इसको खाया जाता है। तो ये चीज यहाँ पर बताई जा रही है, राइट। और इसका नाम ही है मील वॉर्म, मील मतलब खाना, अपन बोलते हैं ना मील, तो मील वॉर्म खाने खाने वाला वॉर्म, तो ये चीज है। और ये है बूगी मैन, ये बूगी मैन है, और मतलब ये जब भी आता था तो लोग मुंह बनाने लगते थे और बोलते थे कि कैसा जानवर है ये, कीड़ा खा रहा है। बट इसको मैंने मैं जब बहुत छोटा था तब मैं इसको देखता था, तो आ, मतलब इसको पहले ही पता लग गया था कि ये इंसेक्ट्स को यानी कि खाया जा सकता है मील वॉर्म को। अब देखिए अब क्या है, ये डब्ल्यू डब्ल्यू ई में आता था शायद, मेरे ख्याल से आप लोगों ने किसी ने शायद देखा हो, तो अगर देखा है तो अच्छी बात है, नहीं देखा है तो भी कोई बात नहीं, राइट। तो ये है गाइस ये वाली चीज। गाइस म्यूचुअल फंड्स की वेबसाइट वगैरह पे शायद आप कभी गए होंगे तो आपने इस प्रकार की चीज देखी होगी, इसको रिस्कोमीटर कहते हैं, रिस्कोमीटर। इसके थ्रू इसको देखकर जो इन्वेस्टर्स वगैरह जो होते हैं वो बेसिकली मतलब देखकर ही पैसा अपना लगाते हैं, किसी म्यूचुअल फंड वगैरह को खरीदते हैं, राइट, इसी रिस्कोमीटर को देखकर। जैसे कि अगर रिस्कोमीटर लो पर है तो इसका मतलब क्या है कि आप अपना पैसा लगा सकते हो, उसमें आपके पैसे डूबने के या फिर आपके आपने जो इन्वेस्ट किया है उस पर रिटर्न जो है वो आपको मतलब लॉस में जाने के आपके चांसेस कम होते हैं, कुल मिलाकर ये वाली बात है, राइट। और जहां पर वेरी हाई होता है वहां पर लॉस में जाने के चांसेस काफी ज्यादा होते हैं। जैसे कि आपने इन्वेस्ट किया और मे बी शायद आपको इन्वेस्ट पर रिटर्न जो है वो शायद ना मिले, राइट, तो ये चीज होती है। तो ऐसे आपने देखा होगा काफी सारे ऐसे हम लोग को देखने को मिलता है म्यूचुअल फंड्स के अंदर अलग अलग स्कीम्स वगैरह होती हैं, राइट। तो अभी सेबी ने, securities and exchange board of India ने डिसीजन लिया है कि 1 जनवरी से रिस्कोमीटर सभी म्यूचुअल फंड की कंपनीज हैं या फिर उनकी जो स्कीम्स वगैरह जो हैं उनमें सभी में ये दिखना चाहिए। सेबी ने मैंडेटरी कर दिया है म्यूचुअल फंड हाउसेस के लिए, यानी कि म्यूचुअल फंड कंपनीज के लिए, कि उनको रिस्को लेवल अपनी स्कीम पर रखना है और रिस्को लेवल 6 स्टेज स्केल में होना चाहिए, लो टू वेरी हाई। जैसे कि ये 6 स्केल मैंने आपको दिखाई ना, low, low to moderate, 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 moderately high, high, very high. तो लो टू वेरी हाई, तो इस स्केल में उनको रखना है और मैंडेटरी है, सभी को रखना पड़ेगा। और सभी म्यूचुअल फंड कंपनीज वगैरह जो है वो 1 जनवरी से अपनी स्कीम पर रिस्क लेवल को जो है वो असाइन करेंगी, लगाएंगी रिस्क लेवल को, राइट। और रिस्कोमीटर जो है वो हर महीने एवेल्युएट किया जाएगा, कंपनी हर महीने उसको एवेल्युएट करेगी और उसका प्रॉपर डेटा, रिस्कोमीटर और उसका पोर्टफोलियो वगैरह प्रॉपर डेटा जो है वो डिस्क्लोज करेगी स्कीम्स के साथ, राइट, अपनी वेबसाइट पे भी और association of mutual funds in India की वेबसाइट पर भी। और कहा जा रहा है कि कोई भी अगर चेंज होता है रिस्कोमीटर की रीडिंग वगैरह में उस स्कीम के से एसोसिएटेड, तो हर एक उस स्कीम के बेनिफिशियरी तक नोटिफिकेशन पहुंचाना है। हर एक जिसने भी वो उस म्यूचुअल फंड को परचेज किया होगा, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किया होगा, तो हर एक इन्वेस्टर के पास ये ये नोटिफिकेशन जाना चाहिए कि उनका रिस्कोमीटर चेंज हुआ है, राइट, जिससे कि वो फिर बेटर तरीके से अपने डिसीजन ले सकें। तो इससे फायदा होगा इन्वेस्टर्स को, काफी फायदा होगा, इन्फॉर्म डिसीजन मेकिंग ले सकेंगे, यानी कि इन्फॉर्म डिसीजन ले सकेंगे इन्वेस्टमेंट करने में, राइट। तो ये चीज हम लोग को नजर आ रही है। तो ये मे बी शायद आपने काफी सारे स्टूडेंट्स ने देखा भी होगा ये वाली चीज, राइट। गाइस, बात हो रही है कोलैब कैड के बारे में। तो कोलैब कैड क्या है? एक सॉफ्टवेयर है, इसको ज्वाइंटली लॉन्च किया जा रहा है ministry of education, CBSE, MeitY, ministry of information and technology और एनआईसी, यानी कि एनआईसी के अंदर जो मीटी हमें देखने को मिल रही है उसके द्वारा ये लॉन्च किया जा रहा है ये collab CAD software. Collab CAD software जो है गाइस प्रैक्टिकल असाइनमेंट्स के लिए उपयोग में लिया जाता है। इससे अलग अलग प्रकार की थ्री डी डिजाइन और टू डी ड्राइंग की जाती है। हमारी कंट्री में 140 से ज्यादा स्टूडेंट्स जो हम स्कूल्स के अंदर हमें देखने को मिल रहे हैं, और साथ ही साथ जो मिडिल ईस्ट में जो सीबीएसई एफिलिएटेड जो स्कूल्स हम लोग को नजर आते हैं मिडिल ईस्ट में, आपको पता होगा गाइस, हम जो है वो एजुकेशन के मामले में ना ही सिर्फ इंडिया के अंदर ऑपरेट करते हैं बल्कि दूसरी कंट्रीज में भी हम लोग एजुकेशन को प्रमोट करते हैं। अलग अलग, जैसे कि अफगानिस्तान की बात करें तो अफगानिस्तान के अंदर भी हम लोगों ने स्कूल्स वगैरह बनाए हुए हैं। ऐसे ही मिडिल ईस्ट कंट्रीज में भी हमारे प्रोग्राम्स वगैरह चलते हैं, एजुकेशनल प्रोग्राम्स वगैरह। तो जो सीबीएसई एफिलिएटेड जो स्कूल्स हम लोग को नजर आते हैं हमारी कंट्री में और मिडिल ईस्ट वगैरह में, तो वो स्कूल्स के अंदर बच्चे जो है वो इस सॉफ्टवेयर के उपयोग से मतलब प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट्स के पर्पस के लिए इसको यूज कर सकेंगे और इंजीनियरिंग ग्राफिक्स का कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ पाएंगे। तो इस प्रकार से अलग अलग यानी कि थ्री डी और टू डी, टू डी ड्रॉइंग्स वगैरह जो है वो यहाँ पर डिजाइन की जा सकती है, बनाई जा सकती है इस सॉफ्टवेयर की मदद से, राइट। तो ये चीज यहाँ पर बताई जा रही है। तो याद रखिएगा कोलैब कैड बेसिकली एक सॉफ्टवेयर है जो कि लॉन्च किया जा रहा है। गाइस, अभी एक online buyer seller meeting conduct हुई है मिलेट एक्सपोर्टर्स के साथ, जिसको ऑर्गेनाइज किया है एपीईडीए के द्वारा।
मिलेट्स यानी कि बाजरा, बाजरा के एक्सपोर्टर्स के साथ एक मीटिंग यहाँ पर कंडक्ट हुई है और हमारी कंट्री में आज की डेट में हम लोग मिलेट्स के एक्सपोर्ट को, बाजरा के एक्सपोर्ट पर काम कर रहे हैं, फोकस कर रहे हैं, तो इसलिए एक्सपोर्टर्स के साथ हम लोगों ने ये मीटिंग कंडक्ट करी है। इस मीटिंग को ऑर्गेनाइज किया गया है APEDA के द्वारा, agricultural and processed food products export development authority के द्वारा, Andhra Pradesh drought mitigation project के एसोसिएशन के साथ। ये एक्सटर्नली एडेड प्रोजेक्ट है जिसको IFAD की फंडिंग हासिल है, राइट। और ये basically virtual buyer seller meet जो है वो ऑर्गेनाइज की गई है इनके द्वारा। और हम लोग एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने पर काम कर रहे हैं, मिलेट्स के, बाजरा के और बाजरा से रिलेटेड जो प्रोडक्ट्स हम लोग को देखने को मिलते हैं तो उसके एक्सपोर्ट्स के ऊपर हम लोग काम कर रहे हैं, मिलेट सेक्टर के डेवलपमेंट के ऊपर हम लोग काम कर रहे हैं। और APEDA जो है वो क्लोजली इंटरैक्ट कर रही है Indian Institute of Millet Research के साथ और दूसरे स्टेक होल्डर्स के साथ, जिसके चलते हम लोग मिलेट सेक्टर पर ग्रोथ कर सकें, डेवलप कर सकें मिलेट सेक्टर को। और मिलेट की बात करें गाइस तो मिलेट एक छोटे बीज हम लोग को नजर आते हैं ग्रासेस के, जिनको न्यूट्री सीरियल्स के नाम से भी जाना जाता है। क्यों इनको न्यूट्री सीरियल्स बोल, बोलते हैं? क्योंकि इनमें काफी ज्यादा न्यूट्रिशंस पाया जाता है। मिलेट्स में सोरघम आता है, पर्ल मिलेट हम लोग को देखने को मिलता है, रागी होता है, स्मॉल मिलेट, स्मॉल बाजरा, छोटा बाजरा हम लोग को नजर आता है, फॉक्सटेल मिलेट होता है, proso millet, barnyard millet, kodo millet और भी काफी सारे प्रकार के मिलेट्स हम लोग को नजर आते हैं, बाजरा हम लोग को नजर आते हैं, ठीक है। तो ये था ओवरऑल टॉपिक और ये था आपका आज का लास्ट टॉपिक गाइस। और आपके लिए टास्क जो है जो आपको कवर करना है, कंप्लीट करना है, एक तो सेबी के बारे में आप पढ़िए, इसके बारे में भी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, और APEDA के बारे में बारे में भी अपन ने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। तो ये दोनों टॉपिक्स को आपको पढ़ना है, इनसे रिलेटेड हैंड रिटन नोट्स बनाने हैं, और अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा सर होमवर्क डन, मुझे पता लग जाएगा आपने होमवर्क कंप्लीट कर लिया है। एंड पेड पैकेज को गाइज आपको ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसकी फीस मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की है, जिसमें आपको डेली लेक्चर्स की पीडीएफ दी जाती है, आपको हैंड आउट नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं, आपको वीकली कंपाइलेशन मिलता है रिवीजन के लिए, और आपको मंथली मैगजीन प्रोवाइड की जाती है, और इतना सब कुछ मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में। इसके अलावा एक ऑफर भी है, ऑफर आप अवेल कर सकते हैं, ये पढ़ लीजिए आप। और बाकी इस पेड पैकेज को कैसे ज्वाइन करना है तो पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पर लिखी हुई है। आप इस क्यूआर कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं पेमेंट करने के लिए फीस की, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन पर भी मौजूद है यूपीआई आईडी और बैंक अकाउंट नंबर, तो उसके थ्रू भी आप कर सकते हैं। और आपको अगर देखना है सैंपल वगैरह की कैसा मटेरियल मिलता है यहाँ पर पेड पैकेज के अंदर, तो सैंपल पर भी एक वीडियो बनाया हुआ है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर वीडियो की लिंक है, उससे आप चेक कर सकते हैं, राइट। और अगर आपको पेड पैकेज को ज्वाइन करने में कोई समस्या आती है या Current Affairs से रिलेटेड आपको मुझसे कुछ पूछना है तो आप फेसबुक पर मुझसे मैसेज करके पूछ सकते हैं। और ये फेसबुक पर मैं इस नाम से हूँ, Kamlaksh jha मेरा नाम है, आप वहां पर मैसेज करके पूछ सकते हैं, या फिर ये मेरा नंबर है, सेव कर लीजिए अपने मोबाइल में, nine seven one three two eight two eight three eight मेरा नंबर है। इस नंबर पर आप कॉल मत करिएगा, कॉल अटेंड नहीं किए जाएंगे। आप एसएमएस के थ्रू या फिर टेलीग्राम पर मैसेज करके आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आ जाएगा। और अगर आप टेलीग्राम पर हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर अपना टेलीग्राम का एक डिस्कशन ग्रुप भी है और एक चैनल भी है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो अब गाइस कल है संडे, कल आपको प्रोवाइड किया जाएगा कंपाइलेशन लेक्चर्स का। अभी पिछले हफ्तों में जितने भी टॉपिक्स, जितने भी लेक्चर्स अपन ने कवर किए हैं उसका एक सिंगल वीडियो आपको दिया जाएगा रिवीजन के लिए। और आप अगर पेड पैकेज में हैं तो आपके पास, अ, कंपाइलेशन पीडीएफ आएगी जिसको आपको रिवाइज करना है, राइट, पूरे हफ्ते की news को। और अब अपन मिलेंगे मंडे को, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.